तो हलो रिसकी आमी आज मार्ट करने माले मतलब की कम्पार्जिण का टोटल की टोटल नय और तवाही फ्लाक्सी फोन की पीच में जो बहुत मज़ेदानों बने पालिक तुन लोगों को बहुत मज़ाने माले क्योंकि आज एक फोन है भाई भीवो का एक स्थिप्टी प्रो ज पहले लांच हो तो मतलब की दो नकता आए फोन जो बहुत लोग खडीकते लोगों को बहुत पसंद भी मुझे खास करके मुझे भी पसंद आता है तो फ्लाक्सी फोन है तो या बहुत मज़ाने माले तो लेस्ट के स्थार्ट वीडियो ब्लोगों पांच स्थाप्स के पहला प्रोसेसर जिसमें 765G आया तो दिक्कत रो सकते हैं तो कोई नहीं बस ठीक ठाक करेंगे तो एक होने वाला ही डिस्प्लेइ उसके बाद बाद बैक रूस्पार श्पीकर प्रोसेसर और कामरा पांच चीज बेस्ट होने वाली आज की वीडियो मतलब की तवाही होने दोनों फ्लेग फ्लाक सीअल होने फ्लाग में रहते हैं तो आज बात करने भूंगे प्राइज फीरलास्ट में जड्रूरी तो और प्रास में डे। जलूरी है है आरे तो रुख जाये आरो इन गोह को बोलना पर रहे लोग समझते नही भीला अपीस लाएक हो बोलाकों को बोलना प्रेली समझते नहीं है नاحएक अब लाइक और सबस्क्राइबस क्या लाइक और सबस्क्राइबस के बैंने 1 तबाही और उसके पाद ही देखने के लिए जाते हैं मतलब 3D ग्लासे मतलब गोडिला ग्लासेस जो अथी करती है मतलब उसको सेफ करती है और भाई इतना भी नहीं HDR Plus का सपोर है और QRH QHD Plus तो है तो उसमें कोई लाजवाब नहीं X50 Pro की बात करता है तो X50 Pro में भया हमी भी Super AMOLED डिस्प्लेट मिल जाते 6.56 इंचेस का डिस्प्लेट तब आही ब्रो मतलब कि मैं उसमें तब गोल क्याता है मतलब 6.78 इंचेस का डिस्प्लेट पिस्टे बरावाला डिस्प्लेट थोड़ा सही जादान ये बस थोड़ा सही वह 20Hz ये 90Hz तो इसमें दिक्कत हो जाती कि ये 30Hz वह जाला हो जाता है तो इसका पॉइंट 1 प्लस 8 की बात करें तो 1 प्लस 8 का बैटरी मिल जाता है हमें मतलब कि 4510 mAh की जवाही बैटरी एक तो फुल फिल बैटरी मिल जाता है हमें बहुत पसंद है 30W का इंबॉक्स बात करें तो इसका मतलब कि 33W का चार्जर मिल दो टिंग वर्ट जाला है तो ठीथा कि ये मतलब देज दिया जाता है फिर भी कम खा जाता है मतलब कि फिर भी ये 0.1 प्लस को गया तो 2.1 प्लस के और 0.0 नल्ला नल्ला हो गया इसका तो कोई नहीं और देखते है 1.1 प्लस एट प्रो की बात कर ले तो इसमें पर्फॉमंस के लिए में जाथ 865 सिराम ड्रागन का और उसमें भी कूलिंग सिस्टम में तो और क्या आचाहिए वह उनको हम इस प्रोसेशर को अच्छे जाते हैं ये क्या क्या तवाहिं कर सकता है तो इसके बारे में क्या नेक्स्ट लेवल प्रोसेशर इसमें कोई डाउट नहीं है और बात कर लेते है अब X50 Pro के बारे में गाते हैं तो इसमें हम में एक कन्सुन्मिक सेका तो ये पॉइंट कट अफ होता है, प्लस में हम 730G, 735G को हम अच्छे से जानते नहीं है, तो ये कुछ करने से क्या हूं, तो अच्छे से नहीं जाते हैं, हम जाता गड़ें, इमले में नहीं के, कोई नहीं, ये पॉइंट भी चाता है वाइनल लिशन में अभी सुना दे रहा हूं, सबसे पहली पार तो फाइनल लिशन में, एक स्पिप्टी प्रो जीत रहा है, जूकि मैं इसके स्पेक नहीं परने वादा हैं छो, बहां छो अतने बड़े-बड़े स्पेक मैं नहीं पर जाकता, मैं तुम्हें ये दिखा रह तुम्हें खुद परो, खुद डिशाइड देरो, कमेंट्स की में बताओ, हाँ मैंने पर लिया, मैंने सब कुस डीटील चेक किया, पर मुझे प्योरली पता चला कि वही उसमें प्लस नहीं गींबल है, वाई गींबल, मोबाईल में तुम्हें गींबल में मिल रहा है, तो बात कर लेते हैं, कैमेरा के सिर में गींबल बता रहे वाला है, क्योंकि गींबल तुम देखते हो, EIS प्लस OIS दोनों 4K रिकर्डिंग के साथ, और इस पर गींबल भी है, अगर तुम लोग इंबल का सेटिंग अन करके देखो, तुम लोग को दिख जाएगा, कैसे हिल रहा और तुम लोग को देखना इन नंबर क्या तो देख रहा होगा, और जबर दस्त मतलब कि मैंने जब यह फॉन देखा था, मेरा पैस सटके हो गए, ती मेरी मैंने चला जबर दस्त जीजा, और फ्रेंट कैमेरा में तुम देख से तुरू येज भाई है, मतलब कि बड़े भ तुम लोग कता ही जहर फोटो आई हुई है, इसलिए भई मुझे ये चीज बहुत पसंदे है, और कलर ग्रेडिंग तुम सो देख सकते हैं, कलर ग्रेडिंग कितनी गजब की गई है इसमें, और मुझे बहुत पसंदे है, और हाँ ये नौर्म वाली फोन से ही की गई, और क्या साइज चीज ये इस सलिए और ये पोटरेट मोट क्या मट की तुम लोग आघच चाहते क्या हो, और इस मैकरो सोट का तुम लोग देहर है, ये मैकरो सोट भाई, पूरा का पूरा भाई देखने से प पतलब जहरफोन अने तुमलोग तुमलोग सैटीस्पाय होगे क्यामरे की से दूसरे चीज होगा मैं तो नहीं कह सकता है इस तुमलोग टूटली सैटीस्पाय होने वाला और गीमबल करें विडियो की से पतलब कि श्मूधने से तुमलोग देख सकते जैसे लगाए डीएस ल मतलब यह चीज बहुत ज़्यादा मतलब की लेवल यह लग है और नाइट में नाइट में अलग नहीं एक्स्ट्रीम नाइट मोर दिया जाताए उसका बहाई अलग स्वाध है तुम लोग सोच नहीं सकते और इस वीडियो का साउट और भी उनियुक जाता है रुहिजवया को मतलब उनका Eclipse यूज हो रहा है मैं इसी में यूज कर और फिल्टर भी देखा देखो फिल्टर चेंज करने से क्या जवर्जत लुक आती है मतलब कि मैं जब देख रहा था भई फिल्टर सुल्टर सब मतलब रहा नाइट तुमने भुक एफेक्ट देखा और एकडम साही पिक्चर आते हैं नाइट में भी कोई जहर कुछ तुम बोल ले सकते हैं क्यामरे के चक्कर में कोई सीखाय तो और फ्रंट क्यामरे की बहुत अच्छी बुक एफेक्ट है मतलब की ह यह बहुत मतलब की अलग लेविल पेस को लेकर जाता है और नाइट में और मतलब की भी वही नाइटिन प्रो में आया था और वाला सिस्टम वही और सिस्टम ब्राइटनेस करता है घजब वाली मिल जाती तुमनों बूल नहीं सकते हैं क्या और वीडियो वीडियो तुमनो 8 का आपको aperture मिलता है 4K video shoot कर सकते है 60fps पे आपको OIS और EIS primary में मिल जाता है जो बहुत इची बात है आप 480fps पे slow motion video shoot कर सकते है 720p में उसके अलावा दोस्तों AI वाले बहुत सारे आपको features मिलते है उसके बाद दोस्तों आपको 8MP का telephoto मिलता है जहां पर आपको 3x hybrid और 30x आपक OIS मिलता है तो यहां पर आपको इस phone में dual OIS का support पिलता है फिर आपको 48MP का ultrawide sensor मिल जाता है यहां पर भी OnePlus ने कोई कंजूसी नहीं करी है 120 degree field of view है और उसके बाद 5MP का आपको वही color correction वाला sensor मिलता है लेकिन दोस्तों unfortunately जब मैंने test किया चेक किया camera में जाके तो वो वाला option थ आहीं नहीं इसका मतलब शायद से जो Indian unit box में से बाहर जब मैंने निकाला फोन को तो उन्होंने disabled कर दिया रहेगा मुझे ऐसे लगता है क्योंकि मुझे वो option दिखाई नहीं तो I think जो फिर बात बाले तो sensor है हो तो विश्ट हो गया अब OnePlus वापस अगर दे दे तो मेरे कहल से अच्छी बात होगी एनिवेस दोस्तों सेल्फी की बात करेंगे आपको यहापस 16 Megapixel की सेल्फी मिलती है वही सेम है जो OnePlus 8 में Sony IMX471 ए EIS मिलता है Full HD वीडियो शूट कर सकते पोर्टेट ब्यूटी वगरा काफी सारे वैसे आपको extra features तो मिल ही जाते वैसे दोस्तों बात करे वो personally मुझे बहुत ही जाता परसन आई तो जो quality है दोस्तों फिस phone में camera की rear camera की वो बहुत ही जाता कमाल किये आपको वहाँ पर बिल्कुल भी कोई problem नहीं होने वाले है Selfie दोस्तों almost same है मुझे OnePlus 8 जैसा ही feel हुआ यहाँ पर मुझे कुछ खास नया लगा नहीं Natural है काफी अच्छे sharpness है और आप देखेंगे bookie भी आपको काफी बढ़िया मिल जाता है तो Selfie यहाँ पर आपको वैसे काफी अच्छी मिल जाते है वीडियो के बात करेंगे दोस्तों full HD video sample आपको rear में दिखा रहा है आप देख सकते हैं तो अच्छे कासे आप videos यहाँ पर rear में shoot कर सकते हैं OAS मिलता है तो stabilization आपको यहाँ पर काफी कमाल की मिलेगी और details colors देखेंगे सब कुछ आपको अच्छा मिलता है Selfie video देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको काफी अच्छे Selfie videos मिल जाते हैं EIS मिलता है full HD में shoot कर सकते हैं तो Selfie में आपको जो quality है Selfie की video की वह भी आपको यहाँ पर काफी कमाल की मिलती है रही बात दोस्तों नाइट की तो आपको dedicated night mode मिलता है अच्छे कासे आप bright pictures night में निकाल से तो तुम लोगों ने देखेंगे लाए इस स्पेसिकेशन तुम नहीं चीज आओ कमेंटेश के ने बताओ कि कि बहुत बढ़ा इस स्पेसिकेशन है मतलब कि मैं आवे घंटे तक भणने बेटेगा तो शाला मैं पालरो जाओ मां पर इतना बड़ा इस स्पेसिकेशन तो कौन लिखता भाई पर कोई नहीं ने लिखा तो बस इतना ही और बात कर लेते प्राइस की तो प्राइस मिल जाता हमे वह या एट मतलब वन प्लस की बात करें वन प्लस की तो 42,000 या 43,000 से शुरू होता है और बात कर लेते बतलब कि यह वान एक 50 प्रो की तो 48-46,000 यह इसका फिक्स नहीं अभी बतारो है इसका फिक्स नहीं प्राइस तो 46,000 और 45,000 से स्टार्ट होगा यह कर्फर्म युद यह फ्लाक्सी लेवर फोन है तो होगा पई तो कुछ निस्था कर सकते तो लाइक और सब्सक्राइब मारो वीडियो कैसे लेगो कमेंड इसके दिन नोबता हमा मेनी ये पहले देन वीडियो थी तो दिक्कत होगी तो स्वाड़ी इसलिक्स लिए अच्छी लगे तो कर दो क्योंकि कुम्हारा भाई हमेशा एसी कमाल वेडियो लाता है तो राचिक होगा आज का हमारा मतलो कि हर चीज हमारा चालता है और गेम प्ले चानल भे तो लिंक के डिस्क्रिप्शन जा और लाइक और सब्सक्राइब करके आ उस पर भी और इस पर बेबितक नहीं सब्सक कर दो